नमस्कार साथियों, positive builder यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगा हनी कॉम्बिंग के बारे में किस तरह से जो है वो आप ट्रीटमेंट जो है हनी कॉम्बिंग का कर सकते हैं। कभी भी साइट पर इस तरह की आपको समस्या आई है या फिर जब भी आएगी तो आप जो है वो हनी कॉम्बिंग को कैसे ठीक कर सकते हैं, उसी के बारे में जो है आज इस वीडियो में जानकारी दूंगा। आज की जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है, इसीलिए आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है वो कॉलम में बहुत ही कम हनी कॉम्बिंग जो है वो दिखाई दे रही है। अगर इस तरह से जो है वो बहुत ही कम मात्रा में हनी कॉम्बिंग आई है तो आप उसका ट्रीटमेंट जो है वो आसानी से कर सकते हैं। मार्केट में बहुत ज़्यादा महंगे जो हैं वो प्रोडक्ट मिलते हैं। आज मैं जो आपको ट्रीटमेंट बताने वाला हूँ वो कुछ ही देर में हो जाएगा और उसमें जो है वो आपका खर्च भी नहीं आएगा। किस तरह से जो है वो आप हनी कॉम्बिंग को ठीक करेंगे, आइए जानते हैं। उससे पहले हम जानेंगे कि हनी कॉम्बिंग जो है वो किन कारणों की वजह से आ सकती है। देखिए, जब भी आप जो है वो कॉलम की कास्टिंग करें, अगर आप स्टार्टर नहीं बनाएंगे, नीचे आपका जो सरफेस है वो भी समतल नहीं है तो नीचे से जो है वो सीमेंट स्लरी लीक हो जाएगी, उस कारण से भी हनी कॉम्बिंग आ सकती है। और अगर आपकी शटरिंग जो है वो टाइट नहीं है, आपने जो नट और बोल्ट को अच्छे से टाइट नहीं किया है, वाटर टाइट अगर शटरिंग होगी तभी आपकी जो है वो कॉलम की कास्टिंग सही से हो पाएगी। अगर वाटर टाइट शटरिंग नहीं है तो वहाँ से स्लरी लीक होगी, उसकी वजह से भी हनी कॉम्बिंग आ सकती है। और बहुत सारे कारण हो सकते हैं। अगर आप जो है वो ख़राब रेशियो का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस वजह से भी आपके कॉलम में हनी कॉम्बिंग आ सकती है। रीइंफोर्समेंट की पोजीशन क्या है, स्पेसिंग क्या है स्टेप्स की, तो इन कारणों से भी हनी कॉम्बिंग आ सकती है। और कवर ब्लॉक ना यूज़ करने से भी हनी कॉम्बिंग जैसी समस्या आती है। लेकिन आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह से जो है वो हम आ, कम अगर हनी कॉम्बिंग है तो उसे ठीक कर सकते हैं साइड पर कुछ ही देर में। जैसा कि आप इस वीडियो में यहाँ पर देख सकते हैं, कॉलम के जो है वो नीचे बॉटम में हनी कॉम्बिंग जो है वो आई है, कम मात्रा में है। और इसे ठीक करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले जहाँ पर हनी कॉम्बिंग है उस एरिया को को जो है वो आप साफ़ कर लीजिए, उसे ब्रश की मदद से जो है वो क्लीन कर लें। क्लीन करने के बाद जो है उस पर आप जो है सीमेंट स्लरी का घोल जो है वो अप्लाई कर दें। उसके बाद आप mortar बनाएंगे। देखिए, mortar की रेशियो जो है वो एक अनुपात एक होनी चाहिए। एक बैग सीमेंट का है या फिर मान लीजिए आप जो है वो कम क्वांटिटी में बनाना चाहते हो, क्योंकि हनी कॉम्बिंग जो है वो कम क्वांटिटी में है, तो एक पार्ट मान लीजिए आप जो है वो एक पार्ट ट्राउल का डाल रहे हैं तो उसमें एक पार्ट जो है वो सैंड का डालेंगे ट्राउल का। तो इस तरह से जो है वो एक अनुपात एक की रेशियो में आप एक mortar का मिक्सचर बनाएंगे, mortar बनाएंगे और उस mortar को आप हनी कॉम्बिंग जहाँ पर है वहाँ पर अप्लाई कर देंगे और सरफेस को प्लेन कर देंगे। तो इस तरह से जो है वो आप हनी कॉम्बिंग का ट्रीटमेंट कर सकते हैं। रेशियो का आपको ध्यान रखना है कि हनी कॉम्बिंग को ठीक करने के लिए जो रेशियो है वो एक अनुपात एक ही होनी चाहिए। एक बैग या फिर एक पार्ट जो है उसमें सीमेंट का होगा तो एक पार्ट ही उसमें सैंड का होगा। तो इस तरह से आप जो है वो हनी कॉम्बिंग जैसी समस्या से बच सकते हैं। आज की जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो positive builder YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह की महत्वपूर्ण वीडियो आपको समय पर मिलती रहे। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।